जय हिंद दोस्तों, रश्मि के किचन में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाई हूँ Shahi Rabdi की रेसिपी। ये बहुत ही आसानी से बनती है और बहुत स्वादिष्ट भी लगती है। तो चलिए देखते हैं इसे बनाने का तरीका। एक पैन में डेढ़ लीटर दूध लेकर मैं उसे गाढ़ा करने के लिए गैस पर रख रही हूँ। उसे अच्छे से गाढ़ा करना है हमें। इस डेढ़ लीटर दूध का लगभग एक लीटर दूध बन जाए, इतना इसे पहले गाढ़ा कर ले। दूध को गाढ़ा करते वक्त साइड में ये मलाई जमना शुरू हो जाती है। इस तरह देखिए आप, इसे भी चम्मच की सहायता से निकाल निकाल कर एक साइड लेकर आपको दूध में मिलाते जाना है। इसी मलाई की वजह से हमारी रबड़ी गाढ़ी और अच्छी दानेदार बनेगी। रबड़ी बनाते वक्त आप गैस को मध्यम आंच पर रखें। दूध को गाढ़ा करते टाइम आप इसे अच्छे से चम्मच से चलाते रहे, नीचे से भी अच्छे से इसे मलाई को निकालते रहे। अगर आप इसे नीचे से नहीं चलाएंगे तो नीचे जो मलाई जमी है वो जलना शुरू हो जाएगी। आप देख सकते हैं दूध बहुत अच्छे से गाढ़ा हो रहा है और ऊपर भी मलाई आना शुरू हो गई है। देखिए इस तरह से उसे और अच्छे से गाढ़ा कर ले थोड़ा सा। आप जितना ही दूध को गाढ़ा करते जाओगे उतनी ही ये रबड़ी मलाईदार और अच्छी बनेगी। देखिए यह लगभग एक लीटर हो चुका है। अब इसमें हम 80 ग्राम चीनी मिलाएंगे। 80 ग्राम मतलब मैंने ये एक कप के मेजरमेंट से लिया है, जो चाय का कप है उससे थोड़ा सा कम लिया है, मतलब थ्री फोर्थ कप मैंने ये चीनी ली है। और इस चीनी को डालकर आप अच्छे से इसको चलाते रहें। आप आपके स्वाद अनुसार भी चीनी को कम ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी डालकर भी दूध को अच्छे से गाढ़ा कर ले और साइड से ये जो मलाई जमा हो रही है उसे फिर से एक साइड कर ले और इस दूध में मिलाएं। ये देखिए इस तरह से चीनी डालने के बाद ये बहुत अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा और बहुत ही ज़्यादा मलाईदार भी बनेगा। तो देखिए इस तरह से ये गाढ़ा बन चुका है अच्छे से। अब इसमें हम आखिर में इलायची मिलाएंगे थोड़ी सी। ये इलायची मैंने पीस के थोड़ी सी डाली है। अब इसमें मैं थोड़ा सा जायफल का पाउडर डाल रही हूँ। ये देखिए इस तरह जायफल, इलायची, ये सामग्री आप सबसे आखिर में ही डालें, नहीं तो इसकी खुशबू कम हो जाती है। अब इसके बाद में ये kesar है मेरे पास, इसे चाहो तो आप दूध में भिगो कर भी डाल सकते हो। मैं ऐसे ही डाल रही हूँ क्योंकि ये रबड़ी अभी गर्म है तो ये अपने आप इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अगर आप चाहें तो अभी इसमें बादाम और पिस्ता भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें सबसे आखिर में डालूंगी। ये देखिए ये बहुत अच्छे से गाढ़ी बन चुकी है, आप देख सकते हैं।
ये सब सामग्री डालने के बाद और पाँच मिनट इसे अच्छे से चला लें ताकि इसके सारे फ्लेवर्स इसमें मिक्स हो जाए। और फिर से बड़ी गैस करके इसको थोड़ा सा उबाल लें। लेकिन ध्यान रखें, ऊपर से और नीचे से भी चम्मच की सहायता से इसे चलाना ना भूलें, नहीं तो जल सकता है ये। देखिए, ये बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे गैस को बंद कर देते हैं और इस रबड़ी को ठंडा होने देते हैं। ये रबड़ी ठंडी हो चुकी है। देखिए आप, बहुत ही अच्छे से मलाईदार बन चुकी है। रबड़ी अच्छे से ठंडी करके ही खाए तो ही इसका मज़ा आएगा। गर्मा गर्म जलेबी या मालपुए के साथ इसका मज़ा ले। मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे। जय हिंद।